प्रधान मंत्री मोदी ने सूडान हिंसा के बीच फसे भारतियों की मदद के लिए बैठक की है। आई आपको सीधे लिए चलते हैं न्यूस एकसस वे जहाँ पर देश से जुड़ी कुछ और ज़रूरी खबरे कर रही हैं। सूडान में हिंसा के बीच फसे भारतियों को बचाने के लिए केंडर सरकार ने अभ्यान तेज कर दिया। 27 और 28 अप्रेल को बुलाया गया। करनाटक के बैंगलूरों के पास एक किसान और पीम मोदी से जुड़ा वीडियो बाइरल हो गया। वीडियो में दिखाए दिया कि ये किसान बारिश में पीम के कटाउट को कपड़े से साफ कर रहा है। उधर इस बीच बीदर में पार्टी अध्यक्ष जेपी नडड़ा ने एक रोडशो कर चुनाव प्रचार किया। अतीक एमत की पत्नी शाइस्ता परवीन के सरिंडर को लेकर रटकले तेज हो गई। प्रचार को ने आई-ए-स अधिकारियों को नेशन फर्स्ट, सिटीजन फर्स्ट और वन्चितों को वरियता का मंत्र दिया। पीम ने कहा कि बियोरो क्रेट्स पर देश के भविश्यकी बड़ी जिम्मेदारी है। पुंच आतंकी हमले की जाँच तेज कर दी गई। हमले की जाँच एनाई-ए को सौपी गई है, ऐसे में उसने घटना सल पर पहुंच कर सबूत जुटाए। एनाई-ए की टीम के साथ राज्जे के डीजी पी दिलबाग सिंग समेथ कई अधिकारी भी मौझूद रहे। भारत में ईद का चांद नजर आया, इसके बाद अप्शनिवार को इदुल फितर का त्योहार मनाने का एलान किया गया। इद से एक दिन पहले देशवर के बाजारों में रौनक नजर आई, दिल्ली में भी बाजार सजे दिखाई दिये।